हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सबका। आज बात करेंगे हम राजस्थान में पर्यटन से संबंधित जो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है अपने, और ज़्यादा ही है प्रश्न, वैसे टॉपिक छोटा सा है पर्यटन वाला और इजी में पढ़ा था हमने, लेकिन टोटल हम फोर्टी क्वेश्चन यहाँ पर हल करने वाले हैं। और दोहरान का दोहरान हो जाएगा, टेस्ट का टेस्ट आप दे चुके होंगे तो निश्चित रूप से हो चुका है आपका। टोटल क्वेश्चन है अपने चालीस। और एक आध चीज हमने जब भी नोट्स में पढ़ रहे थे उस समय नोट्स में छोड़ी थी, तो वो थोड़ा सा यहाँ मुझे लग रहा है कि ये जो प्रश्न है इनमें कवर हो जाएगी अपने। और वो वाली है आरटीडीसी के द्वारा जो कुछ होटल चलाए जाते हैं, वो होटल्स के नाम यहाँ पर हैं। मैंने जो जनरली अपने बीएसटीसी में नहीं पूछे जाते हैं इस तरह के नाम, तो वो जो अपने नोट्स में ऐड नहीं किए थे, लेकिन अभी मुझे लग रहा है कि यहाँ पर हम फायदे में रहेंगे। थोड़ा सा एक वो एक्स्ट्रा तैयारी जैसा रीट और आरएस वगैरह बाकी जो भी एग्जाम है जिनमें राजस्थान जीके होता है, तो उनके हिसाब से एक बहुत अच्छा काम होने वाला है। शुरुआत करते हैं अपन पहले प्रश्न से, और पहला ही क्वेश्चन है जो बढ़िया प्रश्न है, असंगत ढूंढना आपको यहाँ पर, यानी कि एक साइड में उत्सव लिखा हुआ है, एक साइड में मास लिख, माह लिखा हुआ है, और उसमें एक ऐसा है जो सही नहीं है। जैसे ऊँट महोत्सव बीकानेर में मनाया जाता है, जनवरी में सही है तो। फिर गणगौर मेला जयपुर में मार्च अप्रैल में आता है, लगभग सही है। गणगौर पड़ती मार्च अप्रैल में है, इस हिसाब से। मीरा महोत्सव, मीरा महोत्सव नहीं मनाया जाता है मई में। कब? शरद पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है, शरद पूर्णिमा मई में कैसे आएगी? तो इस हिसाब से जो तीसरा ऑप्शन है वो यहाँ पर हो गया आपका सही उत्तर। और चौथा है ग्रीष्म महोत्सव, तो माउंट आबू मनाया जाता है, जून में मनाया जाता है। वैसे ग्रीष्म महोत्सव महोत्सव जो माउंट आबू के अलावा भी मनाया जाता है, लेकिन यहाँ पर जो जून है वो सही उत्तर है, मतलब कि सही है इसमें, इस कारण से सही उत्तर हो गया इसका दूसरा ऑप्शन। सेकंड क्वेश्चन है, असंगत पूछा है इसने, भरतपुर सर्किट में क्या आता है? तो भरतपुर सर्किट में जैसे भरतपुर है, इस भरतपुर के अलावा डीग धौलपुर है, मेरवाड़ा सर्किट है जैसे, तो मेरवाड़ा का मतलब हो गया अजमेर है, अजमेर आता है बिल्कुल। और भिनाय, भिनाय तो अलग हो गया, ब्यावर जोधपुर नहीं आएगा, किसी भी स्थिति में नहीं आएगा। इसका मतलब हो गया दूसरा ऑप्शन यहाँ पर असंगत है। अलवर सर्किट में अलवर सिलीशेड वही है, सरिस्का अलवर में ही है, ढूंढाड़ में जयपुर, आमेर, सामोद वही है, रामगढ़ भी वही है। इसका मतलब ये सब सम्मिलित है। दूसरा ऑप्शन है मेरवाड़ा सर्किट वाला, वो यहाँ पर असंगत है। तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में जयपुर के परकोटे को विश्व धरोहर में शामिल किया गया है और विश्व धरोहर समिति ने यह फैसला किस स्थान पर हुई बैठक में लिया था? इस तरह का कोई प्रश्न बनता नहीं है, फिर भी अपने ध्यान रख लेना। एक यूनेस्को का क्या बोलते हैं, अजरबैजान की राजधानी है बाकू, वहां पर एक सम्मेलन हुआ था, तिरालीसवीं बैठक हुई थी विश्व धरोहर सम्मेलन के हिसाब से।
और अड़तीसवीं विश्व धरोहर के रूप में जो जयपुर का परकोटा उसको शामिल किया गया था। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो क्या है? बाकू। जीके के हिसाब से हो सकता है, बाकी इस तरह का प्रश्न जो एग्ज़ाम में आना नहीं है। और चौथा है आरटीडीसी की होटल के बारे में पूछा गया है आरटीडीसी की जो पनिहारी है वो कहाँ है? तो पैसे पे याद रखना है, पाली में है। पनिहारी कहाँ है? पाली में, यानी कि जो तीसरा ऑप्शन है इसका सही उत्तर है। और पाँचवें नंबर पे पूछा गया है झूमर बावड़ी के बारे में, तो थोड़ा इसमें वैसे बूंदी नहीं है तो बढ़िया है, नहीं तो झूमर बावड़ी में बहुत सारे झूम जाते। सवाई माधोपुर इसका सही उत्तर है। होटल का नाम है झूमर बावड़ी और किस ज़िले में है तो सवाई माधोपुर में है। छठा क्वेश्चन है पेनोरमा, कौन सा पेनोरमा राजसमंद ज़िले में नहीं है पूछा गया है। नहीं है का ध्यान रखना अपने को। तो पन्ना धाय है, बप्पा रावल नहीं है, बप्पा रावल राजसमंद ज़िले में नहीं पड़ता, बाकी राज सिंह है, कुंभा पेनोरमा भी है। तो बप्पा रावल पेनोरमा है वो उदयपुर ज़िले में है, इस कारण से यहाँ पर राजसमंद ज़िले में असंगत या नहीं के हिसाब से वो सही हो जाएगा। तो बप्पा रावल का पेनोरमा कहाँ है? उदयपुर में है। और ये पेनोरमा शब्द है जो बार बार आएगा तो ये समझ समझना है आपको, एक जैसे कोई एक फिक्स जगह है और वहाँ पर उनसे संबंधित बहुत सारी चीज़ों का संग्रहण है, मूर्तियाँ, फ़ोटो वगैरह ऐसे लगा रखे हैं जहाँ पर पर्यटक जाते हैं और उनको देख कर आ सकते हैं, मतलब कि वो पेनोरमा, ऐसे समझना है। Centre of excellence for tourism training CETT खोलने के लिए राजस्थान सरकार ने 2015 में किस देश के साथ एमओयू है ना, मेमोरेंडम इस तरह का वो जो साइन किए जाते हैं एमओयू किया था, तो कौन सा देश था? अभी देखो इसमें क्या कर, जैसे टूरिज्म है तो टूरिज्म के मामले में सिंगापुर है वो पूरी दुनिया में नंबर वन चल रहा है अभी, और सिंगापुर के साथ ही राजस्थान सरकार ने भी दो हज़ार दो हज़ार पंद्रह में एमओयू किया था और इसी के तहत है जो अपने राजस्थान में भी जो टूरिज्म है इसको डेवलप करने के लिए एक्सीलेंस सेंटर की प्लानिंग की जा रही है। आगे है भारतीय पर्यटन दिवस मनाया जाता है, तो भारत में पर्यटन दिवस कितनी तारीख को मनाया जाता है ये पूछा तो 25 जनवरी और इसके लिए फेमस है पर्यटन दिवस के लिए, तो 25 जनवरी यानी ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट है यूनेस्को ने 2016 में राजस्थान के किस शहर को क्रिएटिव सिटी घोषित किया है? जयपुर है क्रिएटिव सिटी के अंतर्गत आता है, तो चौथा ऑप्शन इसमें सही उत्तर। भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिसने पर्यटन को सर्वोत्तम सर्वप्रथम उद्योग का दर्जा दिया था? तो क्योंकि ये प्रश्न पूछा गया है, हम राजस्थान जीके पढ़ रहे हैं, तो इसका निश्चित रूप से उत्तर क्या होगा? राजस्थान। सबको पता होगा 1989 में मोहम्मद यूनुस समिति बनती है और निर्धूम उद्योग के अंतर्गत है जो ये पर्यटन है वो उद्योग का दर्जा प्राप्त करता है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, भारत का ऐसा राज्य जिसने सर्वप्रथम पर्यटन पुलिस तैनात की है। इसमें भी जो आंसर आना है वो क्या आना है? राजस्थान आना है। सही उत्तर हो जाएगा चौथा राजस्थान।
फिर आगे अब बारहवां क्वेश्चन है अपना, बारहवें क्वेश्चन की तरफ़ मूव करते हैं। बारहवें क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि पर्यटन को उद्योग का दर्जा कब दिया गया। अभी जस्ट हमने बात की है 1989 में, तीसरा ऑप्शन इसका सही उत्तर। प्रथम रोपवे कहाँ स्थापित किया गया था? तो सुंदा माता जालोर में स्थापित किया गया था, फिर दूसरा उदयपुर में स्थापित किया गया था, ये हम जानते हैं। तो यहाँ पर जो प्रथम रोपवे की बात कही गई है वो सुंदा माता जालोर सही है, दूसरा है जो उदयपुर में है, तीसरा फिर अपने यहाँ अजमेर यानी कि पुष्कर में है, ये भी आप लोगों को पता होगा। और उसके बाद जो हनुमान जी का मंदिर है सामोद जयपुर में, वहाँ पर स्थापित किया गया था चौथा। तो फिर ये क्रम में पहला आ जाएगा जालोर। विश्व धरोहर सूची में शामिल नहीं किया गया है अभी तक, जो विश्व धरोहर सूची में शामिल होने की आवश्यकता भी नहीं रखता है, वो अपने आप में ही विश्व धरोहर है। तो लोहागढ़ दुर्ग है जो भी विश्व धरोहर सूची में शामिल नहीं किया गया है, याद रखना चौथा ऑप्शन इसमें सही उत्तर है। और हम इस तरह से याद रखते हैं, वो सूत्र बना रखा है तो उससे भी याद रख सकते हैं, कोई समस्या वाली बात नहीं। जंतर मंतर वेदशाला जयपुर को कब घोषित विश्व धरोहर घोषित किया गया था, यह प्रश्न हमसे पूछा गया है। 2010 में <clears throat> Jantar Mantar वैसे क्या है तो एक वेदशाला है और जो जय सिंह है उनके द्वारा स्थापित की गई थी 2010 यहाँ पर इसको विश्व धरोहर सूची में शामिल करने का वर्ष। सर्वाधिक विदेशी पर्यटक स्थान पर आते हैं, कौन सी ऐसी जगह है जहाँ सबसे ज्यादा विदेशी पर्यटक आते हैं? यहाँ जो सही उत्तर है वो क्या है, जयपुर। पाँच झीलों को रमणीक झील योजना में शामिल किया गया है, तो याद रखना है पुष्कर है बिल्कुल, नक्की है, आना सागर है, फतेह सागर है, पिछोला भी है, यानी पहला ही ऑप्शन इसका सही उत्तर है। पोई सागर आ गया, इसमें ये अलग है, पीथमपुरी अलग है, और फिर यहाँ पर जो ऑप्शन है तो फिर छोड़ते हैं इसको, पहला ही ऑप्शन सही। नेक्स्ट है, वर्तमान में पेइंग गेस्ट योजना राजस्थान के कितने जिलों में चलाई जा रही है? जब जिले बढ़ जाएँगे तो बात अलग बनेगी, या फिलहाल तो तैंतीस में से तैंतीस सही है। और नेक्स्ट बढ़ते हैं अपना क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म आरटीडीसी के होटल का नाम स्थान सही सुमेलित नहीं है? तो देखते हैं, जैसे कजरी है, कजरी उदयपुर सही है, खादिम अजमेर सही है, मूमल जैसलमेर सही है, ढोला मारू के नाम से बीकानेर में है, बीकानेर में है, इसका मतलब जोधपुर है वो सही नहीं है, ये अपने को ध्यान रखना है। और एक थोड़ा ध्यान रखना है, ढोला मारू जो वो टूरिज्म कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स की अगर बात आ जाए तो फिर वो जैसलमेर में है, वो ध्यान रखना अपने जो नई जो पर्यटन नीति है अपनी उसके हिसाब से। व्याख्या भी दे रखी है यहाँ पर शानदार। आरडीडीसी होटल ढोला मारू बीकानेर में स्थित है। चलो बढ़िया बात है। और ये स्पेशली क्यों देना पड़ा उसका कारण आपको समझना है, क्योंकि ढोला मारू का जो कनेक्शन है वो थोड़ा सा हम जानते हैं कि किससे है, जैसलमेर से है, और यहाँ पर जो होटल है वो इनके नाम से बीकानेर में है, तो थोड़ा इंपॉर्टेंट हो गया ये। कालबेलिया स्कूल ऑफ डांस कालबेलिया स्कूल ऑफ़ डांस की स्थापना कहाँ पर की गई है? नीचे लिखा हुआ है कुंडा गाँव और स्थापनाकर्ता कौन है? गुलाबो देवी। तो ये तो बहुत बढ़िया काम हो गया अपने दो प्रश्नों का, जो एकदम शानदार इलाज हो गया। कुंडा गाँव कहाँ है? आमेर में है, जयपुर में है। और गुलाबो हैं वो पद्मश्री प्राप्त हैं। कालबेलिया की बहुत फ़ेमस विश्व प्रसिद्ध डांसर है तो याद रखना है नाम। विभूति पार्क उदयपुर में किस झील के किनारे स्थित है? विभूति पार्क की बात की जा रही है मतलब फतेह सागर झील की बात की जा रही है, यहाँ पर जो तीसरा ऑप्शन है वो सही है। अभी हमने बात की थी दूसरा रोपवे, जो अपने क्या बोलते हैं, माछला मगरा या मछली मगरा है उदयपुर का, वहाँ पर इसको बनाया गया है। वहाँ पर एक माता जी का मंदिर है वहाँ पर तो दूसरा रोपवे उदयपुर सही उत्तर। और नेक्स्ट बात करते हैं हम इसके बाद, राजस्थान में ब्रज होली महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? ब्रज होली महोत्सव भरतपुर का फ़ेमस है। ब्रज का मतलब ही भरतपुर होता है तो इसका जो तीसरा ऑप्शन है वो सही उत्तर हो जाएगा। और नेक्स्ट हम बात करते हैं तेईस के बाद अपना चौबीसवां क्वेश्चन, राज्य का पहला Rajiv Gandhi tourism convention centre कहाँ पर स्थापित किया गया है, ये पूछा गया है। तो राजीव गांधी के नाम से और कन्वेंशन सेंटर है तो फिर वो कहाँ पर स्थापित किया गया है? जोधपुर में, यानी तीसरा ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। पच्चीसवां प्रश्न हमसे पूछ रहा है कि राज्य स्तरीय मेला प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ पर है, तो इसका मुख्यालय है वो जयपुर में है। तो पहला ही ऑप्शन इसका सही उत्तर है। राज्य के किस स्थान पर मरु महोत्सव का आयोजन किया जाता है? अब यहाँ पर बहुत सी बार कुछ स्टूडेंट है जो थार महोत्सव और मरु महोत्सव में कंफ्यूज होते हैं। मरु महोत्सव जब पूछा जाए तो अपने को पक्का याद रखना है जैसलमेर, यानी पहला ऑप्शन इसका सही उत्तर। नेक्स्ट है सुमेलित कीजिए, तो यहाँ सुमेलित करना हमें जैसे प्रथम रोप वे हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि कहाँ बना था, जालोर में, यानी एक के साथ दो आना चाहिए, तो एक के साथ दो वो थोड़ा हाईलाइटेड भी लग रहा है मुझे, इसका मतलब जो सही उत्तर है वो क्या है, तीसरा, यानी दो में एक आना चाहिए। हेरिटेज होटल अजीत भवन जोधपुर बिल्कुल सही है, तो इस तरह से मिल जाएगा। प्रथम हाथी गाँव कहाँ पर स्थापित किया गया, मतलब चार मिलना। वैक्स म्यूजियम है वो उदयपुर में और हाथी गाँव है वो आमेर में। नेक्स्ट अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, राज्य में ग्रामीण पर्यटन विकास योजना को कब लागू किया गया था, इस तरह का प्रश्न पूछा गया है। तो ये 2008-9 की एक बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना रही थी और इसके अंतर्गत ग्रामीण पर्यटन विकास टोडा रायसिंह टोंक कुलधुरा जो जयपुर जैसलमेर का एक स्थान है उसको, इसके अलावा अपने राजसमंद का एक कस्बा है मोलेला, जयपुर में जैसे वो जो सामोद है, अलवर में नीमराना है, और ये जो कुछ ऐसे कस्बे थे जो ग्रामीण क्षेत्र हैं लेकिन इनको केंद्र सरकार के द्वारा थोड़ी सी सहायता दी गई थी, इस कारण से ये योजना महत्वपूर्ण कही जा सकती है 2008-9 की।
नेक्स्ट उनतीसवां क्वेश्चन बात करते हैं। राजस्थान पर्यटन विभाग द्वारा 5 सितंबर 2019 को किन जिलों में अमूर्त सांस्कृतिक विरासत एवं सांस्कृतिक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए यूनेस्को से समझौता किया गया सरकार द्वारा? तो इसमें जैसलमेर है, जैसलमेर के अलावा बाड़मेर हैं, जोधपुर हैं और बीकानेर हैं। तो तीसरा ऑप्शन इसका सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत पाक सीमा पर पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए बॉर्डर टूरिज्म के तहत सीमा पर पर्यटकों के लिए खोली गई चौकियों में कौन सी शामिल नहीं है? वैसे यहाँ लोंगेवाला है वो थोड़ा इम्पोर्टेंट है जगह तो, लेकिन ये अभी तक पर्यटकों के लिए जो खोली नहीं गई है, यानी सही उत्तर हो जाएगा चौथा ऑप्शन। बाकी हिंदूमल कोट है, खरूला है, मारुति, ये जो जगह है वो पर्यटकों के लिए खोल दी गई है। नेक्स्ट इकतीसवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इकतीसवां क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि भाई 2021 में राजस्थान में आने वाले विदेशी पर्यटकों की संख्या कितनी थी? तो 2021 में जो पर्यटकों की संख्या थी वो काफ़ी कम थी, कारण कोरोना। तो यहाँ पर पहला ही ऑप्शन सही है, जीरो पॉइंट तीस लाख, मतलब तीस हजार लोग आए थे। राणा पुंजा की कर्मस्थली मचींद गांव, गांव का नाम क्या है? मचींद। आज ही हमने पढ़ा था, आज मतलब कल और आज रिवीजन कर रहे थे हम। तो ये महाराणा प्रताप के सेनापति थे एक तरीके से, जो उनका चंदावल दस्ता था उसके, और उनका गांव है उसका नाम है मचींद गांव। इसको पर्यटन क्षेत्र के रूप में विकसित किया जा रहा है और ये किस जिले में है, यहाँ पर यह प्रश्न पूछा गया है। तो राजसमंद का है मचींद गांव, तो यहाँ पर तीसरा ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नवीनतम राजस्थान पर्यटन नीति 2020 कब से लागू की गई है? तो ये लागू हो गई थी अपने सितंबर 2020 में, और सितंबर में भी खास तौर से 9 सितंबर 2020 है, यानी कि चौथा ऑप्शन इसका सही उत्तर। कोरोना काल में 2020 में प्रवासियों को राजस्थान लाने के लिए वंदे भारत मिशन चलाया गया था। ये तो केंद्र सरकार की मतलब बहुत तगड़ा मिशन था, तो ये तो जानते हैं हम। रेगिस्तानी थीम पर आधारित किशन बाग डेजर्ट पार्क, मतलब थीम है रेगिस्तान की, वो रेगिस्तान में नहीं है, ये ध्यान रखना है। कहाँ है? जयपुर में है। तो किशन बाग जय जो डेजर्ट पार्क है वो कहाँ है? जयपुर में। ऐसे लगता है जैसे रेगिस्तान हो, उस तरह की थीम बना रखी हो, ये ध्यान रखना है। प्रसिद्ध शाही रेलगाड़ी पैलेस ऑन व्हील्स का क्या स्लोगन है? वन वीक इन वंडरलैंड। तो तीसरा ऑप्शन इसमें सही उत्तर है, one week in wonderland. Next है तीसरे क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सा जिला शेखावटी परिपथ में शामिल नहीं है? तो स्वाभाविक सी बात है कि इसमें जो नागौर है वो अलग लग रहा है, तो फिर यही इसका उत्तर भी है। नेक्स्ट है, राजस्थान में सबसे कम स्वदेशी पर्यटक किस महीने में आते हैं? मई में। क्या कारण है वो तो मैं भी नहीं जानता, लेकिन सब अब याद रखना है कि कम पर्यटक हैं वो मई में आते हैं। भक्त शिरोमणि करमैती बाई खंडेला सीकर जिंदाबाद है, तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। करमैती बाई का जो संबंध है वो है खंडेला सीकर। और आरटीडीसी का होटल है हवेली, वो कहाँ पर स्थित है? तो ये हवेली कहाँ पर स्थित है? फतेहपुरा सीकर में। तो इस प्रकार से ये जो अपने चालीस क्वेश्चन है वो कंप्लीट होते हैं। और ये भी शानदार टॉपिक था, इसमें कुछ हवेलियों के नाम जरूर आए हैं जो अपने नोट्स में नहीं थे, तो इनको है जो नोट्स में चाहे तो ऐड कर सकते हैं, बहुत एक अच्छा काम हो जाएगा। बाकी यहाँ तक आपने वीडियो देखा है तो बहुत अच्छी बात है, और अपना स्कोर है जो ज़रूर ही बताना है, वो स्टाइल रहेगी अपनी एज वाली, हेज लिख के और फिर जो स्कोर है वो आपको टाइप करना है। ओके, धन्यवाद।